नमश्कार SBT News में आपका स्वागत हैं पेशे 4 अक्टूबर बुद्वार दुपर सवाई एक बजे राजिस्थान की 15 बड़ी खबरे इस न्यूज बुलिटिन के प्रायोज़क हैं विनी, विनी केक एन मोर तो सबसे पहले एक नदर आते हैं आज की हेडलाइन्स पर आप सांसा संजय सिंग के घर इडी का छापा, सिक्के में बादल फटने से बाढ़ आई 23 जवान लापता, सरकार ने 9 IPS और 2 IS की के ट्रांसफर कोचिंग सैंटर्स में एक महिने बाद फिर से होंगे टेस्ट, अब जारी नहीं होंगी रैंक और जोत्पर में 450 करोण में बनेगा ट्रोमा हॉस्पिटल, पी-एम कल देंगे सोगाथ, और अब खबर विस्तार से आमादमी पार्टी के राजसबा सांसा संजय सिंग के घर बुधवार सुबह 7 बज़े इडी की टीम पहुंची ये चाप इमारी संजय सिंग के दिल्ली वाले घर में हो रही है, बताया जो रहा है कि करीब 7-8 अधिकारी आपका रही निती केस की सलसले में चानवीन कर रहे हैं, आपका रही निती केस की चार्ट शीट में संजय सिंग का भी नाम है आप सांसा संजय सिंग के आवास पर एडी की छापे मारी पर उनके पिता का कहना है कि विभाग अपना काम कर रहा है हम उनका सहियोग करेंगे मैं उस समय का इंतजार करूँगा जब उन्हें क्लेरंस मिल जाएगी इस से पहले 24 मई को इसी केस में संजय सिंग के करीबियों के यहां इडी ने चापा मारा था सिक्की में बादल फटने से तिस्ता नदी में अचानक बाड़ा आने के वज़े से तेश जवान लापता हो गए गुवाहाटे के डिफेंस पियारों ने बताया की लोनक जील के उपर मंगलवार देरात करीब तिस्ता नदी में अचानक बाड़ा गई नदी से लगे इलाके में ही सेना का कैम था जो बाड़ की चपिट में आने के बाद बह गया अचानक पानी बढ़ने से चुंग थांग बाण से पानी छोड़ना पड़ा इसके बाड़ निचले इलाके भी डूबने लगे यहां सिंग ताम के पास बारदांग में खड़े सेना के 41 वाहन डूब गए राजसान की कहलो सरकार ने मंगलवार देरात राजसान नो आईपेस और दो आईएस अधिकारियों के ट्रांसफर किये हैं आईएस महावीर प्रसाद मीना को कोटा कलेक्टर लगाये गया है वहीं आईएस ओंप्रकाश बुनकर का ट्रांसफर राजसान राज्य भंडारन निगम के M.D. पतपर किया गया है इनके अलावा 9 IPS अधिकारियों के भी तबादले किये गए हैं इसमें सरकार ने SOG ATS के ADG को बदल दिया है चुनाव आयो की गाइडलाइन के अनुसार एक ही पत पर 3 साल से ज़्यादा समय तक रहने वाले अधिकारों के ट्रांसफर किये गए हैं कोटा में पिछले 9 माहिने से हो रहे कोचिंग स्टूडेंट की सोसाइड को रोकने के लिए टेस्ट पर रोक लगा दी गई थी अब एक मेहने बाद के लक्टर ओपी बुन करने मंगलवार को टेस्ट से रोक हटाने के आदेश ज़्यारी कर दिये हैं पड़ा ट्रोमा अस्पिताल की सौगाद देगा शैमंजीला इस बिल्डिंग के लिए करीब 450 करोड रुपे खर्च होंगे पियम मोदी के कल प्रस्तावित कारिकरम में इस नए ट्रोमा हॉस्पिटल का भी शिलान नयास होगा नए भवन में 200 बैट के नए ट्रोमा सेंटर क साथ ही और भी स्विधा होंगी इसके लिए करीब 450 करोड रुपे खर्च होंगे इसमें से करीब 300 करोड से जादा का बजट सिर्फ भवन इर्मान का है राजसान करमचारी चैन बोर्ड की लापरवाही की कारण परशुपालन विभाग में एनिमल एटेंडेंट के 5934 पदों की भरती की विग्यपती जारी नहीं हुई है इस भरती की घोषना तीन माहा पहले ही की जा चुकी है अब विधान सभा चुनावाचार संगहिता के चलते ये भरती अटक सकती है परशुपालन विभाग की ओर सी भरती के लिए अभेर्थना करमचारी चैन बोर्ड को भेजी जा चुकी है मुख्य मंत्रिय अशो गहलोत ने इस भरती के लिए शक्षने की योगिता आठ्मी की जगदस्मी करने के साथ ये प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी थी उदैपुर में राना प्रताफ स्टेशन पहुँचने से तीन मिनट पहले जब उदैपुर इंटर सिटी ट्रेन में मंगलवार राद बदमाशों ने पत्राव किया इसे एसी कोच का कांच टूड गया हालांकि किसी भी तरह की जन्हानी नहीं हुई है गटना मंगलवार रात करीब सबनो बजे की है जब जब पुर इंटर सिटी ट्रेन डाना प्रताफ स्टेशन पहुँचने वाली थी इससे पहले ही कुछ बदमाशों ने बेडवास बस्ती से खेम पुरा के भी स्ट्रेन पर पत्राव कर दिया इसे कोच में बैठे यात्री अचौनक सहम गए एसी कोच नंबर सीटू की 21 नंबर सीट वाले खिड़की पर पत्थर आकर लगा जिससे कांच बुरी तरह सिशद्दिक रस्थ हो गया 19 वे एशिन गेम्स का आज 14 दिन है भारत ने आर्चरी मिक्स्ट टीम कंपाउंट इवेंट में गोल्ड मेडल जीत लिया है गोल्ड मेडल मैच में ओजिस प्रवीन और जियोती सुरेखा की भारती जोडी ने कोरिया की जोडी को 169-158 से हराकर सौन पदक अपने नाम किया इससे पहले भारत ने जोकार्टा में खेले गए एशिन गेम्स 2018 में शौनदर प्रदोशन करते हुए सबसे अधि 70 पदक जीते थे विदानसपा चुनाओं के प्रत्याशी पैनल पर प्रदेश फाजपा के शीष नेताओं के आपसी खींसान से परेशान आलकमान ने रास्टे संगठन महामंत्री बियर संतोष को मंगलवार को जयपूर भेजा विशाम को प्रदेश फाजपा कोर कमेटी की बैठक में शामि हुए यहां दिली से भीजे गए फॉर्मूले के अनुसार उन सीट और प्रत्याशियों के नाम पर लंबी मंतरना हुई जिसे पहली सुची में शामिल किया जाना है शेश नेताओं के बीच आपसी सहमती बनाने के प्रयास किये गए हैं सूत्रों की मताबिक पहली सुची मे पास के वले एक सुची जाएगी रास्टे अध्यक्ष जेपी नडब उद्वार को जापूर आएंगे और उन्हें इस बैठक का रिजल्ट बताना है भाषपा ने मध्य प्रतिश विदान सपा चुनाव के लिए प्रतियाशियों की तीन सुचियों में 89 टिकट दे दिये हैं इन में से 30 प्रतिशत टिकट उन लोगों को दिये गए हैं जिनके उम्र 60 साल या उससे भी ज़्यादा है ये अनुपात पिछली बार से भी ज़्यादा है ऐसे में भाषपा की युवाओं को ज़्यादा मौके देने की बात पर सवाल उठ रहे हैं राजनेतिक विशलेशकों का कहना है कि पार्टी हर हाल में चुनाव जीतना चाहती है कोई रिस्क नहीं ले रही है केवल जिताओ उमिद्वार ही क्राइटेरिया है यही वज़ा है कि वरिस्नेताओं को वापस मैदान में लाया जा रहा है युवाओं को 89 में से 17 टिकट ही दिये गए हैं देश में वंदे भारत ट्रेन का स्लिपर वर्जन अगले साल मार्च तक पट्रियों पर दोड़ता नज़र आ सकता है केंजर टेल मंत्री अश्वनी वैशनव ने 3 अक्टूबर की रात 49 पर सोचल मीडिया पर इस ट्रेन की कॉंसेप्ट के साथ तस्वीरे शियर की साथ ही क्याप्शन में लिखा कि वंदे भारत का स्लिपर वर्जन जल ही आ रहा हैं 2024 की शुरुआत में वर्ल्ड क्लास फीचर वाले AC2, AC3 टियर कोच में रूफ लाइटिंग और बर्थ में चड़ने के लिए 5 स्टेप वाली सीड़ी भी होगी संभावना है कि अगले साल 10 वंदे भारत स्लिपर ट्रेन चलेंगी एक वकील सी मारपीट की मामने में उदेपूर बार एसोसियेशन के बढ़ते विरूद की चलते प्रताब नगर थानादिकारी हिमानशु सिंग राजावत को डेड़ माह में दूसरी बार APO कर दिया गया SP भुवन भूशन यादव ने इस समंद में जौंच कमेटी गठित की है जिसमें चौर वकील और चौर पुलिस अदिकारियों को शामल किया गया है मामने में मंगलवार को वकीलों ने SP से वारता की थी महीं दो दिन पहले वकीलों ने कलेक्टरेट पर जोड़दार प्रोदेशन किया था जिसमें प्रताप नगर थानादिकारी को हटाने की मांग की गई थी दिली पलिस ने 3 अक्टूबर की रात न्यू क्लिक वेबसाइट के फाउंडर प्रबीर पुरकायस्त और H.R. प्रमुख आमिति चकरवर्थी को गिरफतार किया था 4 अक्टूबर की सुबह उन्हें 7 दिन की पलिस रिमान में भेज दिया गया है इन पर फॉरन से फंडिंग लेने का रोप है पलिस ने सुबह 30 से ज़्यादा लोकीशन्स पर छापे मारे थे पलिस ने बताय कि मामले में 46 अंदिग्दों से पूस्ताच की गई इनमें 37 पुरुष और 9 महिलाओं शामिन हैं पुरुषो से दिली पलिस स्पेशल सेल के दफ्तर और महिलाओं से उनके आवास पर पूस्ताच की गई पंजिया नमे मुदरांक विभाग में पासपोर्ट कारयलों की तरच पर खोले जा रहे मौडल उपंजिय कारयलों की विरोध में विभाग या मंत्राली करमचारियों की पैंडाउन हर्टार दूसरे दिन भी जोरी रही इसे मंगलवार को राजे के 114 फूल टाइम कारयले में करीब 4,000 दस्तावेज का पंजियन नहीं हुआ इसके साथ इस सरकार को भी करोडों का राजे सुन नहीं मिला मंत्राली करमचारियों के समर्थन में विभाग में कारत कम्पेटर करमचारी भी हर्टाल में शामिल है हर्टाल को डीर राइटर्स और स्टाम वेंडर्स ने भी समर्थन दिया है कारेले में प्रति दिन डेर सो से दो सो दसावेज का पंजियन होता है राजिसान में बच्चों को अंग्रेजी माध्या में अध्यन कराने के लिए हर जिले में मौडल स्कूल खोले गए करीब एक सार पहले प्रात्मिक वैप पूर प्रात्मिक कक्षाओं का संचालन करने के लिए एक अरब रुपए से प्रदेश में 134 ने भवनों का निर्मान किया गया लेकिन आज तक कक्षाओं का संचालन शुरू नहीं हुआ है हेरिटेस लुक वाले कई मौडल स्कूल भवन तो रख रखाव के अभाव में जून शीन होने लगे हैं प्रात्मिक वैपूर और प्रात्मिक कक्षाओं का संचालन करने के लिए उद्यशे से हर जुले के मौडल स्कूल में बनाए गए भवनों पर करीब एक करोड रुपे खर्च हुए है तो फिर आल इस बुलेटिन में इतना हैं फिर हाजर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ